Hello everyone, welcome to All Rounder Siblings. आज हम करेंगे STUDY OF CONTINENTS AUSTRALIA chapter number 9 GEOGRAPHY ICSE BOARD CLASS 7, जिसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। उसमें हमने, अ, लैंड को कैसे डिवाइड किया जाता है ऑस्ट्रेलिया के, उसके बारे में हमने पढ़ा और भी अदर टॉपिक्स हमने इस फर्स्ट पार्ट में कंप्लीट किए थे। आज हमें पढ़ना है यहाँ के रिसोर्सेज और उनके यूटिलाइजेशन के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। ओके, तो रिसोर्सेज एंड देयर यूटिलाइजेशन हम स्टार्ट करते हैं। The continent down under, as Australia is often refer to, was little known to outsiders until the late eighteen century. जो कॉन्टिनेंट है आपका ऑस्ट्रेलिया, वो आउटसाइडर्स को बहुत कम पता था जब लेट एटीन सेंचुरी थी। बट आज Australia is a wealthy industrialised nation with a small population. Australia लेकिन आज की डेट में बहुत ही वेल्दी यानी कि धनवान, धन बहुत ज़्यादा अमीर है और इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है, इंडस्ट्रियलाइज्ड है बहुत ज़्यादा और उसकी स्मॉल पॉपुलेशन है। Australians are known for their love for sport. Australians को जो जाना जाता है उनका स्पोर्ट को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसके नाम से इसलिए ऑस्ट्रेलिया को जाना जाता है। In fact the continent has produced many famous sports person. In fact continent ने यानी कि ऑस्ट्रेलिया ने बहुत सारे फेमस स्पोर्ट्स पर्सन को भी प्रोड्यूस किया है, बनाया है। फिर अब हम इसमें सबसे पहले पढ़ते हैं रिसोर्सेज में प्लांट्स एंड एनिमल्स के बारे में। Australia has a remarkable variety of plants and animals, many of them unique to this continent. Australia में बहुत सारी variety of plants and animals पाए जाते हैं और उनमें से बहुत सारे तो यूनिक हैं। The most common tree of Australia is the eucalyptus. Most common tree कौन सा है यहाँ का? यूकेलिप्टस है। This is an evergreen tree, एक एवरग्रीन ट्री है। It is also known as the gum tree, इसे हम गम ट्री भी बोलते हैं। There are many varieties of eucalyptus in Australia. Australia में इस कॉमन ट्री की यानी कि यूकेलिप्टस की बहुत सारी वेराइटीज़ पाई जाती हैं जो श्रब से लेकर बहुत सारे टॉल ट्रीज तक है। सम वेराइटीज़ प्रोड्यूस ऑयल, बहुत सारी वेराइटीज़ हैं जो ऑयल प्रोड्यूस करती हैं which is used for curing, curing cough, cold, headache etcetera. Eucalyptus tree का ऑयल निकाला जाता है, जिस उस ऑयल को यूज़ किया जाता है कफ ठीक करने के लिए, खांसी, ज़ुकाम या सिर दर्द होता है, ऐसी बहुत सारी बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है उस ऑयल का। Some other varieties like jarrah and karri are sources of timber. बहुत सारी दूसरी वेराइटीज़ हैं जैसे जर्रा एंड करी, ये टिम्बर के सोर्सेज हैं, ठीक है, इससे टिम्बर मिलता है। The golden wattle, a kind of acacia, is common all over Australia. Golden wattle जो है, जो एक तरह की अकासिया है, ये पूरे ऑस्ट्रेलिया में कॉमन है। It is, its sweet smelling golden flowers are Australia's national floral emblem, emblem. ये जो है आपका, तो क्या बोल रहा है, गोल्डन वैटल एक तरह का अकासिया प्लांट है जो पूरे ऑस्ट्रेलिया में बहुत कॉमन है। इसकी जो स्मेल है, इसमें गोल्डन फ्लावर्स आते हैं, वो बहुत स्वीट स्मेलिंग होते हैं, बहुत ज़्यादा स्वीट स्मेल होती है। ये ऑस्ट्रेलिया की नेशनल फ्लोरल एम्बलम है, ठीक है। ये आपको यहाँ पर गोल्डन वैटल दिखाए हुए हैं, गोल्डन फ्लावर्स हैं, इसकी स्मेल बहुत स्वीट होती है। Australia's rich wild life include several kinds of marsupials. Australia की अगर हम वाइल्ड लाइफ की बात करें, ठीक है, जानवरों के बारे में बात करें, तो यहाँ पर बहुत सारे तरह के मार्सुपियल्स पाए जाते हैं। Marsupials usually have pouches on their bodies to carry their young ones. Marsupials जो होते हैं उनके पास उनकी बॉडी पर पाउच होते हैं, पॉकेट होती है एक तरह की, ताकि वो अपने छोटे बच्चों को जो उनके यंग वंस हैं उन्हें उनकी उस पाउच में कैरी कर सकें। Kangaroos belong to the family of marsupials. Kangaroos इसी मार्सुपियल्स की फैमिली में आते हैं। There are many types of them. Kangaroos के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। They feed on grasses and leaves. Leaves and grasses वो लोग खाते हैं। And some may stand two metres tall. और उनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो दो मीटर इनकी हाइट होती है। They have short fore legs and long hind legs. इनके जो पीछे के लेग्स होते हैं वो बहुत थोड़े छोटे होते हैं और आगे के जो होते हैं वो थोड़े लॉन्ग होते हैं। Kangaroo hops and leaps on its hind legs and can reach a speed of about 48 kilometre per hour. Kangaroo जो है वो कूदता है और लीप करता है, यानी कि झुकता है अपने हाइंड लेग्स पर, आगे वाले लेग्स पर, और वो about 48 kilometre per hour की स्पीड से दौड़ सकता है कंगारू। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपको पिक्चर्स दिखाई हुई हैं कुछ एनिमल्स की जो ऑस्ट्रेलिया में बहुत यूनिक है, जो पाए जाते हैं। ये कंगारू है, ये कोआला है और ये प्लेटिपस है। ओके, आगे क्या बोल रहा है, wallabies and koalas are also marsupials. Koala koalas और वॉला बेबीज ये भी मार्सुपियल्स होते हैं। वॉला बेबी क्या होता है, वॉलाबी, वॉलाबीज, वॉलाबी आपका कंगारू के जैसा एनिमल होता है लेकिन उससे थोड़ा छोटा होता है। Koala looks like a teddy bear. Koala जो होता है एक टेडी बियर की जैसा दिखता है। It has a flat black nose. इसकी जो ब्लैक नोज है ये फ्लैट होती है, ठीक है। बटन जैसी आईज होती हैं एंड फ्लफी ईयर्स होते हैं इसके। Koalas are active at night and sleep during the day. Koalas जो है नाइट में एक्टिव रहते हैं और पूरे दिन सोते हैं। They live on trees and eat eucalyptus leaves. Koalas जो होते हैं वो पेड़ों पर रहते हैं और यूकेलिप्टस लीव्स खाते हैं। As the leaves contain plenty of moisture, अब इन लीव्स में बहुत सारा मॉइस्चर प्रेजेंट रहता है, इसलिए koalas do not need to drink water, इसलिए कोआलाज को पानी पीने की ज़रूरत नहीं होती है। The dingo is a wild dog. Dingo एक वाइल्ड डॉग होता है, जंगली कुत्ता। It feeds mainly on rabbits, जो मेनली रैबिट्स खाता है। It sometimes attack sheep and poultry also. और ये जो डिंगो वाइल्ड डॉग है ये कभी कभी शीप्स पर भी अटैक कर देता है और पोल्ट्री पर भी अटैक कर देता है। The duck billed platypus is a queer animal. Duck billed platypus है जो एक आपका क्वीर एनिमल है। It can swim under water, walk on land and dig underground tunnels. ये जो प्लेटिपस है ये वाटर में तैर सकता है, ज़मीन पर चल सकता है और अंडरग्राउंड टनल्स भी खोद सकता है। It is one of the most primitive mammals. ये एक बहुत ही प्रिमिटिव मैमल है। It lays eggs and yet suckles its youngs. अब एग्स ले करता है और अपने यंग्स को ही सकल कर देता है, खा जाता है। It has a bill like that of a duck. इसकी बिल लाइक डक की जैसी होती है बिल। वेब्ड फीट होते हैं जैसे एक ऑटर के होते हैं वेब्ड फीट, ठीक है। And a tail like that of a beaver, और इसकी टेल जो होती है बीवर के जैसी होती है। अनदर एग लेइंग मैमल जो आपका ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है वो है echidna. This insect eating animal with spines. इसके जो ये वाला जो काइडना मैमल है, ये इंसेक्ट ईटिंग एनिमल है जिसके स्पाइंस होते हैं और इसे हम कभी-कभी स्पाइनी आंट ईटर भी बोलते हैं। Australian, Australia has also many birds that are not found in the wild elsewhere. Australia में बहुत सारी बर्ड्स हैं जो पूरे वर्ल्ड में कहीं और नहीं मिलती है। Largest of these is the emu. Emu जो बर्ड है वो ऑस्ट्रेलिया में ही पाई जाती है, जो आपकी एक फ्लाइटलेस बर्ड है that can run fast, यानी कि बर्ड उड़ नहीं सकती लेकिन बहुत तेज़ दौड़ सकती है। It is related to the ostrich of Africa. ये अफ्रीका में जो ऑस्ट्रिच होता है ना उसके से ही रिलेटेड है। The lyre bird is a beautiful bird. Lyre bird ये आपकी एक ब्यूटीफुल बर्ड होती है which has two long feathers in the shape of a lyre, जिसके दो लॉन्ग फेदर्स होते हैं, अ, किसकी शेप के, लायर के शेप के। It is an excellent mimic, ये एक्सेलेंट मिमिक है। पिंक मतलब क्या करता है, मिमिक्री करता है। Like pink cockatoo is another beautiful bird of Australia. और ये पिंक कोकाटू है जो क्या है आपकी ऑस्ट्रेलिया की बहुत ही ब्यूटीफुल बर्ड है। The kookaburra is a kind of kingfisher found in Australia and some nearby islands. Kookaburra आपकी एक तरह की किंगफिशर है जो आपको ऑस्ट्रेलिया में मिलेगी और कहीं आसपास के आइलैंड्स में मिलती है। It is also known as laughing jackass, इसे लाफिंग जैकास भी बोलते हैं because of its peculiar call which sounds like laughter, क्योंकि इसकी जो साउंड है, जो जैसे ही आवाज़ निकालता है ना, वो ऐसा लगता है जैसे हंस रहा हो, इसलिए हम इसे कभी-कभी लाफिंग जैकास भी बोलते हैं। यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ये एमू है, ये है आपका कूकाबुर्रा एंड ये है आपका रेनबो लॉरीकीट, ठीक है, कलरफुल पैरट है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो ये जो कूकाबुर्रा है इसे हम लाफिंग जैकास भी बोलते हैं क्योंकि ये कभी-कभी हंसता है तो, अ, मतलब ये इस, जब भी बोलता है तो हंस, ऐसा लगता है कि हंस रहा है, तो इसलिए हम इसे लाफिंग जैकास भी बोलते हैं। अब मिनरल्स एंड फॉसिल फ्यूल्स के बारे में बात कर लेते हैं। Australia is rich in minerals resources. Australia जो है मिनरल रिसोर्सेज में बहुत ज़्यादा रिच है। It produces a significant quantity of gold, ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में गोल्ड प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Most of gold comes from Western Australia. Most of जो गोल्ड है वो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया से आता है, where large diamond deposits are also found. और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी बड़ी खदान डायमंड की भी पाई जाती हैं। Australia is the largest producer of bauxite in the world. पूरे वर्ल्ड में ऑस्ट्रेलिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बॉक्साइट का, यानी कि एल्यूमिनियम ओर का। It is also among the leading producers of iron ore, coal, manganese, lead, zinc, uranium, silver, copper, tin and nickel in the world. और ये लीडिंग प्रोड्यूसर भी है ऑस्ट्रेलिया आयरन ओर का, coal, manganese, lead, zinc, uranium, silver, copper, tin and nickel पूरे वर्ल्ड में प्रोड्यूस करता है ये Australia. Australia exports large quantities of minerals, और ऑस्ट्रेलिया जो है वो लार्ज क्वांटिटीज मिनरल्स के एक्सपोर्ट करता है। It also had good offshore reserves of petroleum and natural gas. और ऑस्ट्रेलिया के किनारों पर भी बहुत अच्छे खासे रिजर्व्स हैं पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के। फिर आता है water. Australia is one of the driest continent. Australia आपका एक ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट है। Rainfall is generally low and most of the water is lost due to evaporation. Rainfall यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में जनरली कम होता है और मोस्ट ऑफ जो वाटर है वो इवेपोरेशन की वजह से, जो पानी थोड़ा बहुत है वो लॉस हो जाता है इवेपोरेशन की वजह से। Most important source of surface water is Murray Darling river system.
मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सरफेस वाटर है वो आपका मुर्रे डार्लिंग रिवर सिस्टम से पाया जाता है। Several dams and reservoirs have been built to utilize its water effectively और बहुत सारे डैम्स और रिजर्वायर्स भी बनाए गए हैं ताकि इसके वाटर को इफेक्टिवली अच्छे तरीके से यूज़ किया जा सके। The Great Artesian Basin has a underground water. Great Artesian Basin में अंडरग्राउंड वाटर है। Deep artesian wells have been dug in this area to tap this source. इस सोर्स को पाने के लिए बहुत सारे गहरे आर्टिसियन कुएँ बनाए गए हैं। Water from these wells is distributed through pipes और through channels dug in the ground. और इन वेल से ये जो कुएँ बनाए हैं इनकी इनसे जो पानी है वो पाइप्स के थ्रू या फिर चैनल्स के थ्रू पहुंचाए जाते हैं हर जगह। This water is not suitable for watering croplands as it contains a large amount of minerals. ये जो वेल्स का पानी होता है ना, ये क्रॉपलैंड्स को वाटर करने के लिए सही नहीं है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। However it can be drunk by animals, लेकिन ये एनिमल्स पी सकते हैं इस पानी को। And is widely use for watering pastures. Pastures को वाटर करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। अब वाटर के बाद आता है अगला resource agriculture. Most of Australia has poor soil and low rainfall. Much of Australia की पुअर सॉइल वहाँ पर है। ऑस्ट्रेलिया की जो सॉइल है वो पुअर है और रेनफॉल भी आपको पता है कम होता है। Only about six percent of total area is suitable for agriculture. Only about six percent जो है पूरे ऑस्ट्रेलिया का वो एग्रीकल्चर के लिए ठीक है। Agricultural are confined to south western and south eastern regions and the eastern coast. Agricultural lands जो हैं वो आपके कहाँ पर हैं, इसमें south western, south eastern and eastern coast पर हैं। Fertile alluvial soils are found only in Murray Darling Basin. जो फर्टाइल एल्यूवियल सॉइल पाई जाती है वो सिर्फ मुर्रे डार्लिंग बेसिन में ही पाई जाती है। Hence this is the most important region for agriculture. इसलिए ये जो मुर्रे डार्लिंग बेसिन का एरिया है ना, ये इंपॉर्टेंट एरिया माना जाता है एग्रीकल्चर के लिए। This region has a favourable climate and water resources too. और इस रीजन में फेवरेबल क्लाइमेट भी है और वाटर रिसोर्सेज भी अच्छे हैं। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन is high, यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है due to scientific methods of farming, क्योंकि फार्मिंग के साइंटिफिक मेथड्स आ गए हैं इसलिए यहाँ पर प्रोडक्शन अच्छा खासा कर लिया जाता है। And a high level of mechanisation, बहुत सारे मैकेनिकल्स मैकेनिक्स को यूज़ करके क्या किया जाता है, हाई लेवल क्रॉप यील्ड करी जा सकती है। Irrigation facilities have been provided to farmers in areas of insufficient rainfall. और ऑस्ट्रेलिया के जिन एरिया में कम रेनफॉल होता है ना, वहाँ पर इरीगेशन फैसिलिटीज़ भी फार्मर्स को प्रोवाइड की जाती है। Farms are generally large, farms आपके जनरली लार्ज होते हैं। This makes it possible to use machines like tractors, tillers and harvesters. Farms बड़े होते हैं, इसी की वजह से मशीन्स वहाँ पर यूज़ करी जा सकती हैं, जैसे ट्रैक्टर्स, टाइलर्स और harvesters. Machines are also necessary, machines भी ज़रूरी हैं because very few people are available to work on farms, क्योंकि बहुत सारे, बहुत कम ही लोग जो हैं फार्म्स पर काम कर सकते हैं, इसलिए मशीन्स वहाँ पर ज़रूरी होती हैं। एग्रीकल्चर के अंदर आता है यहाँ की क्रॉप्स के बारे में बात करते हैं। वीट, बार्ले, सोरगम यानी कि ज्वार जो बोलते हैं, oats and maize are main food crops हैं ऑस्ट्रेलिया की, और वीट इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है। शुगर केन एंड कॉटन आपके यहाँ के main, main cash, cash crops हैं। They are cultivated in the warm tropical regions of the east coast. East coast के वार्म ट्रॉपिकल रीजन्स में शुगर केन और कॉटन को कल्टिवेट किया जाता है।
ट्रॉपिकल फ्रूट्स यहाँ पर ग्रो करे जाते हैं नॉर्थ में, और ट्रॉपिकल फ्रूट्स में बनानास, पपायाज और पाइनएप्पल्स ग्रो किया जाता है। Among the fruits grown in the temperate regions, temperate region में जो ग्रो किया जाता है वो है आपके ऑरेंजेस, एप्पल्स एंड ग्रेप्स। अब बात करते हैं पेस्टोरल फार्मिंग की। Large parts of Australia interior have grasslands where animals can be reared. ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के जो इंटीरियर की बात करें तो उनमें बहुत सारी जगह पर ग्रासलैंड्स हैं जहाँ पर एनिमल्स को रियर किया जा सकता है, पाला जा सकता है। Australia has one of the world's largest population of domestic sheep. Australia में पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट पॉपुलेशन डोमेस्टिक शीप्स का पाया जाता है। ठीक है, country's leading producer of wool in the world, world में वूल यानी कि ऊन बनाने की लीडिंग प्रोड्यूसर है आपकी ऑस्ट्रेलिया। और मैनी फार्म्स, मैनी बहुत सारे फार्म्स पे फार्मर्स जो हैं वीट ग्रो करते हैं in addition to rearing sheep, यानी कि शीप पालने के साथ साथ वो लोग क्या करते हैं, वीट ग्रो करते हैं। Cattles are reared for beef as well as dairy products. Cattles को बीफ के लिए यानी कि मीट के लिए भी और डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए भी रियर किया जाता है, पाला जाता है। डेयरी प्रोडक्ट हो गया आपके बटर, चीज़, मिल्क पाउडर। ठीक है, cattle need more water than sheep do. Cattles को ज़्यादा पानी चाहिए होता है as compare to sheep. So main cattle rearing areas are tropical grassland, इसलिए मेन कैटल रियरिंग एरिया जो है आपके ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स होते हैं जो गीले होते हैं as compare to temperate grasslands and the part of great artesian basin. ठीक है, वहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है पानी। New South Wales, Queensland and the Northern Territory are the main cattle rearing areas. ठीक है, New South Wales, Queensland and Northern Territory जो है वो आपके मेन कैटल रियरिंग एरियाज हैं। Dairy cattle are reared in the eastern coastal areas of Queensland, New South Wales, Victoria and Tasmania. Dairy cattle को रियर पाला जाता है ईस्टर्न कोस्टल एरियाज में क्वींसलैंड, न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया और तस्मानिया के। ऑस्ट्रेलिया आपका लीडिंग एक्सपोर्टर है बीफ का। It exports dairy products too. और ऑस्ट्रेलिया जो है डेयरी प्रोडक्ट्स को भी एक्सपोर्ट करने का काम करता है। तो ये एग्रीकल्चर का कंप्लीट हो गया। अब हम पढ़ते हैं इंडस्ट्रीज़ के बारे में यहाँ की। ठीक है, I hope guys आपको चैप्टर समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, या कुछ डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एग्जाम्स की प्रिपरेशन कैसी चल रही है ये भी ज़रूर बताना। अब पढ़ते हैं इंडस्ट्रीज़। ऑस्ट्रेलिया आपकी इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री है, स्टार्टिंग में ही पढ़ा था हमने चैप्टर के। ठीक है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं यहाँ पर। The need to process its agriculture products and the rich reserves of iron and coal are the major factors responsible for its industrial progress. अब इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री ये कैसे बनी? क्योंकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स यहाँ पर ग्रो किए जाते हैं उनकी प्रोसेसिंग करनी होती है। आयरन और कोल के यहाँ पर रिच रिजर्व्स हैं, तो ये इनकी फैक्टर्स की वजह से इंडस्ट्रियल प्रोग्रेस के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। Cotton textile, woollen textile, sugar, food processing, dairy and meat packing are chief agro based industries. ये मेन आपकी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं। इंपॉर्टेंट मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ कौन सी है यहाँ की? Iron and steel, oil refining. ठीक है, अदर इंडस्ट्रीज़ और कौन सी है यहाँ पर? Automobile, machinery, domestic appliances, ship building, plastic goods, electronic goods, chemicals, paper and transport equipments की यहाँ पर मेजर इंडस्ट्रीज़ पाई जाती हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ के ट्रांसपोर्ट एंड सिटीज़ के बारे में। Cities and towns are connected by various means of transport.
सिटीज़ और टाउन्स को कनेक्ट किया जाता है अलग अलग मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के through. Density of roads and railways is greater in the coastal regions where most people live. Roads और रेलवेज़ का जो ज़्यादा यूज़ किया जाता है वो कोस्टल रीजन्स में यूज़ किया जाता है जहाँ पर ज़्यादातर लोग रहते हैं। The railways are heavily used by the agricultural, mining and industrial sectors. Railways का जो ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो एग्रीकल्चर, माइनिंग और इंडस्ट्रियल फैक्टर्स के लिए यूज़ किया जाता है। Railways are run by the government as well as private companies. Railways जो चलाए जाते हैं वो गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट कंपनीज भी चलाती हैं। All the important cities and towns are also connected by roads. जितनी भी इंपॉर्टेंट सिटीज़ और टाउन्स हैं वो भी रोड से कनेक्ट कर दिए जाते हैं। दी ट्रंक रोड्स और मेजर रोड्स, जो ट्रंक रोड्स या मेन रोड्स हैं उन्हें हम बोलते हैं national highways. Road trains, each consisting of a large truck pulling several trailers, carry cattle and goods along these roads. ये आपकी रोड ट्रेन यहाँ पर आपको दिखाई हुई है, ठीक है। इस रोड ट्रेन में क्या होता है, लार्ज ट्रक होता है, बहुत बड़ा ट्रक होता है जो बहुत सारे ट्रेलर्स को, देख रहे हो ना यहाँ पर ये ट्रक है और पीछे ये ट्रेलर्स लगे हुए हैं जो पुल करके ले जाता है ये एक बड़ा ट्रक। इसमें कैटल या फिर गुड्स को रोड के थ्रू ले जाया जाता है। इन ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में एक लार्ज कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया आपकी लार्ज कंट्री है। Air transport is essential to link distant places specially in the outback. Outback means remote interior of the continent where there are few roads और रेलवेज। ऑस्ट्रेलिया आपकी बड़ी कंट्री है तो इसके दूर दूर के देशों को, दूर दूर की जगहों को कनेक्ट करने के लिए एयर ट्रांसपोर्ट का यूज़ किया जाता है और स्पेशली आउटबैक में, आउटबैक में यानी कॉन्टिनेंट के दूर की कंट्रीज़ में जहाँ पर कुछ ही रोड्स और कुछ ही रेलवेज़ हैं available. Australia has a large domestic air transport network. Australia का एक खुद का बहुत बड़ा एयर ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है। Sydney, Melbourne, Brisbane and Adelaide are among the busiest international airports. ये सभी आपके बहुत ज़्यादा बिजी रहने वाले इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं ऑस्ट्रेलिया के। Small aeroplane serve a very vital and unique purpose in Australia. जो छोटे छोटे एरोप्लेन्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक पर्पज़ ऑस्ट्रेलिया में सर्व करते हैं, बहुत हेल्पफुल रहते हैं because they help people living in remote settlements get timely medical aid. क्योंकि स्मॉल एरोप्लेन्स की वजह से जो लोग दूर जगहों पर रहते हैं वहाँ से वो आकर यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट्स ले सकते हैं आसानी से। Such a settlement can contact medical bases from where doctors and medicine are immediately flown to the settlement. और ऐसे सेटलमेंट की वजह से कांटेक्ट करके मेडिकल बेस से, यानी कि जहाँ से डॉक्टर्स और मेडिसिन जो है इमीडिएटली उस सेटलमेंट तक, उस एरिया तक पहुँच सकते हैं। This service is called the royal flying doctor service. ठीक है, इसे बोलते हैं हम रॉयल फ्लाइंग डॉक्टर सर्विस। ये और ये सर्विस आपकी फ्री होती है। ठीक है, यानी कि यहाँ से डॉक्टर्स भी उस एरिया तक पहुँच जाते हैं। Nearly all the state capitals are also major ports and handle overseas trade. Nearly जितने भी स्टेट कैपिटल्स हैं वो बहुत बड़े उन पर मेजर पोर्ट पाए जाते हैं और वो ओवरसीज ट्रेड जो होता है ना, यानी कि समुद्र के वजह से जो भी ट्रेड होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम होता है, उसे हैंडल करते हैं। इंटरनेशनल शिपिंग सर्विसेज भी अवेलेबल हैं मेजर पोर्ट्स पर। Coastal shipping services link the major coastal towns. Coastal shipping services जो हैं वो कोस्टल टाउन्स को कनेक्ट करती हैं। तो ये था इसका रोड एंड ट्रांसपोर्ट का।
अब इसकी सिटीज़ के बारे में पढ़ लेते हैं, जिसके बाद हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा रिसोर्सेज एंड उनके यूटिलाइजेशन का ऑस्ट्रेलिया के। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे उसकी केस स्टडी। हमने इस चैप्टर में अभी तक हमने ये देख लिया कि शीप के बारे में ज़्यादा बात हो रही है, तो हम इसमें जो केस स्टडी पढ़ेंगे वो शीप फार्मिंग से ही रिलेटेड पढ़ेंगे। ठीक है, शीप रियरिंग से ही पढ़ेंगे रिलेटेड, तो नेक्स्ट लेक्चर में वो हम टॉपिक कंप्लीट करेंगे, जिसके साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सिटीज़ के बारे में पढ़ते हैं। Canberra is the capital of Australia. Australia की कैपिटल है Canberra. Sydney the capital of New South Wales. New South Wales की कैपिटल है Sydney. It is the largest city है, लार्जेस्ट सिटी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्ट भी है। The Sydney Opera House is one of the most famous modern buildings in the world. Sydney Opera House जो है वो मोस्ट फेमस मॉडर्न बिल्डिंग है पूरे वर्ल्ड में। Melbourne, Perth, Brisbane and Adelaide are other important cities. और यहाँ की और इंपॉर्टेंट सिटीज़ कौन कौन सी हैं दूसरी? Melbourne, Perth, Brisbane and Adelaide. Okay, अब ये देखिए ये क्या दिखा रखा है, ये आपको कंटास पैसेंजर प्लेन दिखाया हुआ है। Qantas is Australia national airline. ठीक है, ये क्या है? ऑस्ट्रेलिया की नेशनल एयरलाइन है कंटास। ओके, अब ये देखिए आपको यहाँ पर सिडनी ओपेरा हाउस दिखाया हुआ है। ठीक है, और इसके पीछे है Sydney Harbour Bridge, Sydney Opera House के पीछे। अब तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम केस स्टडी स्टार्ट करेंगे sheep farming in Australia. Australia में जो शीप फार्मिंग होती है उसी के बारे में हम पूरा पढ़ेंगे कि क्या क्या फैक्टर्स हैं जो शीप फार्मिंग के लिए ऑस्ट्रेलिया को जाना जाता है और किस तरीके से करा जाता है, क्या करते हैं शीप फार्मिंग में, ये सभी हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Please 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 guys like कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स को शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी बेनिफिट्स मिल सके। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you.